नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Special GuruG YouTube channel पर। दोस्तों आज की वीडियो एक बहुत अच्छी खबर के साथ जो जुड़ी है DSSSB के एडवर्टाइजमेंट नंबर 2021, जो TGT की वैकेंसी दिल्ली गवर्नमेंट में अभी आई हुई है, जिसके फॉर्म अभी DSSSB द्वारा भरे जा रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर ने यहाँ पर अपने फेसबुक पेज पर एक पोस्ट डाली है। आइए पढ़ते हैं पोस्ट में क्या लिखा है दोस्तों। Great victory for females, CAT principal bench today orders for grant of age relaxation to all female candidates up to age of 40 year in DOE TGT post advertised by DSSSB। तो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप सभी को पता है कि DSSSB में जो TGT की पोस्ट होती है उसमें सभी कैटेगरी की महिलाओं के लिए 10 साल का जनरल एज रिलैक्सेशन होता है, यानी मैक्सिमम एज लिमिट जो महिलाओं के लिए रखी जाती है वो 40 साल रखी जाती है। लेकिन इस बार जो TGT की वैकेंसी आई थी DSSSB में, जिसके फॉर्म अभी भरे जा रहे हैं, उसमें दोस्तों ये 10 साल वाला रिलैक्सेशन जो था वहाँ से एडवर्टाइजमेंट में से हटा दिया गया था। तो इसी के अगेंस्ट बहुत सारे कैंडिडेट्स ने एडवोकेट अशोक अग्रवाल के थ्रू कैट कोर्ट में केस दाखिल किया था, जिसका ऑर्डर कैट कोर्ट ने दिया है, जो एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर ने यहाँ पर पोस्ट करके बताया है। The order came on several petition filed by candidates through advocate Anuj Agarwal. CAT order DSSSB to allow candidates a week more time to apply. तो दोस्तों कैट कोर्ट ने ऑर्डर दिया है DSSSB को कि सभी महिलाओं को मैक्सिमम एज लिमिट 40 साल रखी जाए और सभी कैंडिडेट्स को एक हफ्ते का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाए फॉर्म फिल करने के लिए। तो दोस्तों ये ऑर्डर कैट कोर्ट ने अभी DSSSB को दिया है। इस पर DSSSB देखते हैं आगे क्या फैसला देते हैं, आगे वो इस ऑर्डर को मानते हैं या फिर आगे अगली अदालत में इस फैसले के खिलाफ पिटीशन दायर करते हैं। तो ये देखने वाली बात होगी दोस्तों। लेकिन अभी कैट कोर्ट ने यहाँ पर DSSSB को निर्देश दिए हैं कि सभी फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो एज है वो 40 साल रखी जाए। इसके साथ साथ फॉर्म भरने की जो लिमिट है, फॉर्म भरने की डेट को आगे बढ़ाया जाए, एक हफ्ते का ज़्यादा टाइम यहाँ पर देने के लिए बोला है। तो सभी कैंडिडेट जो महिला कैंडिडेट्स हैं जो DSSSB में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर है। अगर DSSSB इसको मानकर एक शुद्धि पत्र जारी कर देता है तो सभी कैंडिडेट्स को रिलैक्सेशन के साथ साथ फॉर्म भरने के लिए एक्स्ट्रा टाइम भी दिया जाएगा। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी कैंडिडेट्स तक ये जानकारी पहुंच सके। ऑल इंडिया में स्पेशल एजुकेशन और टीचिंग वैकेंसीज से जुड़ी सभी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।